आपने किताब लिखी है spiritual secrets of pregnancy and child birth, Hindi में बोले तो गर्भ संस्कार के अराउंड है।
हाँ, किताब गर्भ संस्कार के विज्ञान को डिस्कस करती है, निर्देशित करती है।
सर गर्भ शब्द जो है इसके ऊपर आप थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते
जी। रमन, संसार की किसी भी भाषा में जाओगे और अच्छा खोज करोगे, शोध करोगे तो पाओगे कि बहुत से शब्द जो हैं वो संस्कृत से ही उत्पन्न हुए हैं। तो क जो शब्द है वो क्वेश्चन, किसी भी शब्द में क आएगा तो क्यों, कैसे, कौन, कहाँ, ये क होता है। ख जो शब्द है वो आकाश, खग, जो आकाश में गति करे वो खग हो जाता है, या हम, हम खगेश, और खग, ख वर्ड जो आता है वो आकाश के लिए आता है।
ईगल के लिए
ये जी। इसी तरह ग जो शब्द है, ग अक्षर जो है वो गति को बताता है। ग गति करती कोई भी चीज़ हो तो अगर आप टेक्निकली भी देखोगे तो ग को अगर लिखोगे तो एक पाँव उठा हुआ है ग का, जैसे कोई कहीं गति करने के लिए जा रहा है, चल रहा है। ये वर्णना, वर्णन का डिस्क्रिप्शन है एक तरह का। गति करती हुई चेतना जब संभूत हो जाती है, मैं इसको सिंपल वर्ड्स में रख देता हूँ, मूव करती हुई जो कॉन्शियसनेस होती है जब वो डेंस होकर के कहीं पे एक्यूमुलेट होने को तैयार हो जाती है, उसे गर्भ कहा जाता है। वो गर्भ है। तो गर्भ एक तरह का प्रोसेस है जिसमें कॉन्शियसनेस कहीं पे एक साथ इकट्ठी होके वो एंटर होने की कोशिश करती है, वहाँ से गर्भ शब्द आया। और बड़ी मज़ेदार बात यह कि हमारे मंदिरों में अगर आप जाएंगे तो जहाँ भगवान बैठते हैं उस जगह को हम गर्भगृह बोलते हैं।
गर्भगृह के
वो इसलिए कहते हैं गर्भगृह क्योंकि वो वहाँ भी गति करती हुई चेतना है, जैसे हमने प्राण, अभी हम लोगों ने प्राण प्रतिष्ठा देखी तो प्राण प्रतिष्ठा के माध्यम से वहाँ हमने उसे संभूत किया हुआ है, तो वो गर्भगृह है।
प्रतिष्ठा से।
ईश्वर वहाँ उनकी गति करती हुई चेतना को वहाँ संभूत किया हुआ है उस पिंड में या उस विग्रह में, तो वो गर्भ है।